nootan's world DMK आप सबों का बहुत बहुत स्वागत करती है। आप लहसुन खाने के फ़ायदे के बारे में आप जानकर बहुत ही हैरान रहने वाले हैं फ्रेंड, क्योंकि लाखों खर्च करके भी आपको इतने फ़ायदे नहीं मिलेंगे जितने लहसुन खाने के फ़ायदे होते हैं फ्रेंड। बस आपको इसे खाने का सही तरीका, सही नियम आपको पता होना चाहिए, जिससे कि ये आपको हंड्रेड परसेंट फ़ायदा करे। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से रात में लहसुन खाने के फ़ायदे और सुबह में लहसुन खाने के फ़ायदे के बारे में बताने जा रही हूँ और इसे किस तरह से आपको खाना है, कैसे खाना है, कितना खाना है, सभी कुछ यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ। तो वीडियो को ज़रूर पूरा देखें ताकि आपको सही जानकारी प्राप्त हो। महर्षि वाग्भट जी के द्वारा लिखी गई पुस्तक अष्टांग हृदय में दिया गया है कि लहसुन खाने के कितने फ़ायदे हैं और वात, पित्त, कफ प्रकृति के लोगों के लिए, यानी हर तरह की प्रकृति के लोगों के लिए किस किस तरह से लहसुन का सेवन करने से उसे फ़ायदा हो सकते हैं। तो आज मैं सभी कुछ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। आधा इन्फॉर्मेशन लेने से कोई फ़ायदा नहीं है फ्रेंड, थोड़ा सा आप टाइम दे करके हंड्रेड परसेंट इन्फॉर्मेशन लीजिए और ज़िंदगी भर स्वस्थ रहिए। तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा फ्रेंड, वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, बहुत समय लगता है। वीडियो को लाइक करने से हमारी मोटिवेशन बनी रहती है, जिससे कि मैं आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियो लाऊंगी, जिससे कि आप स्वस्थ रहेंगे, खुश रहेंगे। फ्रेंड सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा चैनल को, सब्सक्राइब करके बगल में आने वाले बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। ये बिल्कुल फ्री है।
फ्रेंड, पुराने ज़माने में हमारे बड़े बुजुर्ग बहुत लंबे लंबे उम्र तक जीते थे और स्वस्थ रहते थे, कोई तरह की बीमारियां उसे घेरती भी नहीं थी, क्योंकि वो ayurveda के तरीके से चलते थे, अपने घरेलू उपाय का यूज़ करते थे और स्वस्थ रहते थे, जिसके कारण उन्हें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होती थी और वो बहुत बड़ी से बड़ी बीमारियों से बचे रहते थे। तो आज मैं जो वीडियो शेयर करने जा रही हूँ ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगी, तो वीडियो को ध्यान से जो देखिएगा। तो जहाँ तक लहसुन के फ़ायदे की बात की जाए, लहसुन व्यंजन के स्वाद को बढ़ाने के साथ साथ, यानी आपके खाना के स्वाद को बढ़ाने के साथ साथ ये काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। इसमें बहुत सारे औषधीय गुण पाए जाते हैं, जिससे कि आपको ज़िंदगी भर ये स्वस्थ रख सकती है। बस आपको इसे खाने का सही तरीका पता होना चाहिए। लहसुन का इस्तेमाल सदियों से होते आ रहा है बहुत तरह की बीमारियों को दूर करने के लिए। यदि आप सुबह सुबह खाली पेट दो से तीन कलियां ही सिर्फ लहसुन का यदि आप सेवन करते हैं तो आप ज़िंदगी भर डिप्रेशन जैसी बीमारियों से बचे रहेंगे। आपको कभी भी डिप्रेशन जैसी बीमारियां छू भी नहीं सकेगी। दूसरे फ़ायदे की बात की जाए कि यदि आपको पाचन क्रिया मजबूत नहीं है तो पाचन क्रिया को ये मजबूत करने का काम करती है। शरीर को डिटॉक्सीफाई करती है, शरीर से सभी विषैले पदार्थ को निकालने का काम करती है, डायबिटीज़ रोकने में मदद करती है। यदि किसी को भी डायबिटीज़ का प्रॉब्लम है, सुबह सुबह खाली पेट यदि दो से तीन कलियां लहसुन का सेवन करते हैं तो उसे डायबिटीज़ यदि हुई है तो हमेशा कंट्रोल रहेगी और नहीं हुई है तो उसे ज़िंदगी में कभी डायबिटीज़ की समस्या नहीं होगी। इसके साथ ही टीबी जैसी समस्या से भी रोकथाम करती है। सर्दी खांसी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। कभी भी आपको अस्थमा जैसी बीमारियां छू भी नहीं सकेगी यदि आप लहसुन सुबह सुबह खाली पेट खाते हैं तो। इसके साथ ही यदि कोलेस्ट्रॉल लेवल आपका बढ़ा हुआ रहता है, यानी बैड कोलेस्ट्रॉल बहुत ही ज़्यादा बढ़ा हुआ रहता है, तो ये बैड कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है और गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने का बना बनाने का काम करता है। साथ ही ये आंखों की रोशनी को मजबूत करती है।
उम्र को बढ़ाती है, यानी कि इसका मतलब ये है कि ये सभी ऑर्गन्स को लंबे समय तक सही तरीके से काम करने में मदद करती है, जिससे कि आपकी उम्र बढ़ती है। आपको कभी भी कोई बीमारियाँ छू भी नहीं सकती है, क्योंकि लहसुन में anti fungal, manganese, potassium, iron, calcium और बहुत सारे विटामिन्स जैसे गुण पाए जाते हैं। ज़रूरत से ज़्यादा सेवन करना इसे हानिकारक हो सकती है, तो आप एक सीमा यानी एक लिमिट तक ही करें, यानी सुबह में सिर्फ दो से तीन लहसुन ही आपको खानी चाहिए। यदि आप लहसुन का सेवन रात में करते हैं सोते समय, तो इसका अलग फ़ायदा आपको देखने को मिलता है। यदि आपका वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो वज़न को कंट्रोल करता है रात को लहसुन खाने से। बस दो से तीन कलियां आप लहसुन खा लें, उसके बाद हल्का सा गुनगुना पानी पी लें रात को सोने से सबसे पहले, तो इससे आपका वज़न कंट्रोल होता चले जाएगा, आपका चर्बी बनना बंद हो जाएगा, जितना चर्बी है वो धीरे-धीरे घटना स्टार्ट हो जाएगा, यानी आपका वज़न को कम करना शुरू कर देता है। इसके साथ ही यदि आपको हड्डियों में प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा हड्डियों में दर्द रहता है, हड्डियों से प्रॉब्लम रिलेटेड प्रॉब्लम है, गठिया जैसी समस्या है, कैल्शियम की कमी है, तो ये सभी चीज़ को वो ठीक करता है सिर्फ रात को लहसुन खाने से। रात को यदि दो से तीन लहसुन खा करके आप गुनगुना पानी पी लेते हैं या फिर दूध पी लेते हैं तो भी आपको हड्डियों से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने देगी। इसके साथ ही इम्यूनिटी को बूस्ट करने का काम करती है। यदि आपकी इम्यूनिटी बूस्ट रहेगी तो कोई भी संक्रमण आपको अटैक नहीं करेगा, कोई भी बीमारी आपको अटैक नहीं करेगी, क्योंकि आप खुद से ही अंदर से मजबूत रहेंगे। इसके साथ ही ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का काम करती है। यदि आपका ब्लड प्रेशर हमेशा बढ़ा रहता है तो ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करती है, कम करने में बहुत ही मदद करती है। तो ये सब आप देख पा रहे हैं फ्रेंड कितनी सारी इसके फ़ायदे हैं। सुबह खाने के, सुबह यदि आप खाली पेट लहसुन का सेवन करते हैं तो इसके अलग फ़ायदे हैं, यदि आप रात को सोने से पहले इसका सेवन करते हैं तो इसका अलग फ़ायदे हैं, जो कि मैं आपको अभी शेयर कर चुकी हूँ। अब किन लोगों को लहसुन का सेवन नहीं करना चाहिए ये भी आप जान लें। जहाँ तक हम मैंने अभी थोड़ा देर पहले बताया है कि ज़्यादातर ज़्यादा किसी भी चीज़ का सेवन अच्छा नहीं होता है, तो आप ज़रूरत से ज़्यादा लहसुन का, kacha lahsun का सेवन बिल्कुल ना करें, क्योंकि यदि ज़रूरत से ज़्यादा आप इसका सेवन करते हैं तो वो आपको हानि पहुंचाती है। किसी भी चीज़ का ज़रूरत से ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए। तो किन लोगों को लहसुन का सेवन नहीं करना चाहिए आइए जानते हैं। यदि किसी को एसिडिटी की समस्या है, पेट फूलने की समस्या है, गैस बहुत ज़्यादा बनती है, तो उन्हें लहसुन का सेवन नहीं करना है। और यदि आप करते हैं लहसुन का सेवन, लहसुन का सेवन करना चाहते हैं तो आप लहसुन को रात भर मधु में डुबो के छोड़ दे, कट करें लहसुन को और उसमें उसे मधु में डुबो के रात भर छोड़ दे और सुबह आप उसे मधु के साथ उस लहसुन को खाना है। एक चम्मच मधु लेना है और एक से दो कलियां लहसुन का ले करके खा लेना है। लहसुन को मधु में डुबो के ही रात भर रखना है, तब आप सुबह उस लहसुन का सेवन कर सकते हैं। तब क्या होगा कि लहसुन की सभी गर्मियाँ ख़त्म हो जाएगी और पेट में वो ठंडक प्रदान करेगी। और दूसरा, किन लोगों को नहीं खाना चाहिए, जिनके मुंह से बहुत ज़्यादा बदबू आती है तो वो लहसुन का इस्तेमाल नहीं करें। और यदि आपके सिर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, माइग्रेन की प्रॉब्लम रहती है या सिर में हमेशा दर्द बना रहता है, किसी भी कारण से दर्द हो, तो ऐसे सिर दर्द वाले प्रॉब्लम को जिसे भी है उसे लहसुन का सेवन नहीं करना चाहिए या फिर कच्चे लहसुन का सेवन नहीं करना चाहिए। आप पका के लहसुन का खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इन लोगों को लहसुन का सेवन नहीं करना है और बाद बाकी और सभी कोई लहसुन का सेवन कर सकते हैं। ये बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ होती है, जैसे कि मैं आपको अभी पूरी वीडियो में बता ही चुकी हूँ। तो I hope आप सबों के लिए वीडियो काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगी फ्रेंड। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली, अपने चाहने वालों को जो शेयर करें ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले और सभी इसका सही जानकारी प्राप्त करें, ताकि उन्हें भी सही तरीके से पता चले कि लहसुन को किस तरह से खाना है, कितना खाना है, कब खाना है। तो I hope आप सबके लिए वीडियो काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगी। तो वीडियो को लाइक जरूर करें फ्रेंड, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर क्लिक कर लें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहले पहुंचे, मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लेके आ सकूं। Stay safe and.